Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. जीवन के उद्देश्य और लक्ष्य को धारण करने वाला मानव ही इस शरीर को धन्य कर सकता है। खाना पीना, सोना जागना, चलना फिरना, ये काम तो सभी जीव जंतु करते हैं। पेट की चिंता करते करते सुख समृद्धि के चिंतन में लिप्त होना जीवन नहीं है। यह साधन हो सकता है, साध्य नहीं। साधन को साध्य मान लेना कोई समझदारी नहीं है। इसी तरह हर काम को कर्म नहीं कहा जा सकता। जो काम जीवन के लिए सार्थक हो वही कर्म है। सदकर्म को ही कर्म माना जाए, जो कि सभ्यता का धर्म है। इसलिए कर्म के महत्व को समझने और उसे करने से ही जीवन के उद्देश्यों को पूर्ण किया जा सकता है और इन उद्देश्यों की पूर्ति ही लक्ष्य प्राप्ति का साधन है। अर्थात कुछ भी करते रहना यह उद्देश्य नहीं है। भटकते रहने से रास्ता नहीं मिलता। जीवन का रहस्य यही है कि लक्ष्य की ओर निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। वही पथिक अपने लक्ष्य का संधान करने में समर्थ है जो धर्म को ग्रहण करने का अधिकारी है। लक्ष्य को हो कि पुनः जन्म न मिले, बल्कि भवसागर से मुक्ति मिले। बार बार मृत्युलोक में आवागमन से सदैव के लिए छुटकारा मिले। प्रेम योग एवं भक्ति योग नामक दो पतवार हैं, जिनकी मदद से जीवन नौका से पार उतरा जा सकता है। लेकिन अधिकांश मानव जब तक इस सत्य का दर्शन करते हैं, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। अंत समय में उनको पता चलता है कि जो साधन रूपी यह शरीर मिला था, उसका उन्होंने निरा दुरुपयोग ही किया।
अंतकाल में पछतावा करने से कुछ नहीं मिल सकता। इसलिए आज समय और शरीर का सच्चा उपयोग यही है कि परम लक्ष्य को पाने के लिए निरंतर प्रयास किया जाए। आत्मा तक पहुँचने की सफलता में कर्म धर्म ही साधन है। इसमें साधन और लक्ष्य हर क्षण स्थिर हों। साधना से लक्ष्य की ओर बढ़ना जीवन का ध्येय बने और शरीर की यात्रा में आत्मा का परमात्मा से मिलन संभव हो, जो कि पृथक अस्तित्व है ही नहीं। चेंज। सूचना क्रांति ने जहाँ आम लोगों को नए तरह के हथियार दिए हैं, वहीं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के समक्ष नए तरह के खतरे भी पैदा कर दिए हैं। विराम। इसमें कोई संदेह नहीं कि तकनीक के घोड़े पर सवार होकर सोशल मीडिया पोस्ट बिजली की रफ्तार से एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँच रही है। विराम। साधारण जनता के लिए सोशल मीडिया एक ऐसा हथियार बन गया है जिससे वह ताकतवर जमात को नई तरह से चुनौती दे सकती है। विराम। सबसे ज़्यादा चुनौती सरकारों को मिलने लगी है। विराम। खासकर उन सरकारों को जिनके व्यवहार में लोकतांत्रिक उसूलों का सम्मान नहीं दिखता है। पैरा चेंज। हालाँकि यह भी सच है कि आम आदमी के हाथ से तकनीक का यह घोड़ा कब बेलगाम हो जाए, कहना मुश्किल है। विराम। इसी की आड़ में सरकारों को ऐसे मौके मिल रहे हैं जिनकी बिना पर सोशल मीडिया को नियंत्रित करने के प्रयास किए जा रहे हैं। विराम। ताज़ा मामला बिहार सरकार का है, जिसने आदेश जारी कर सरकार अधिकारियों और जनप्रतिनिधियों के खिलाफ लिखे गए सोशल मीडिया पोस्ट को साइबर अपराध के दायरे में रख दिया है विराम। उनके खिलाफ अब मानहानि के मुकदमे की कार्रवाई की जाएगी विराम। यानी जो सरकार जनता के लिए बनी है, अधिकारी जो जनता की सेवा के लिए तैनात हैं और जिनकी हस्ती जनता के प्रतिनिधि होने के कारण ही है, उन पर यदि जनता कोई ऐसा कमेंट करती है जो उन्हें नागवार गुजरे तो उन पर मानहानि का मुकदमा किया जाएगा विराम। दूसरी तरह से ऐसा भी कहा जा सकता है कि सरकारों ने अपनी जनता का चुनाव शुरू कर दिया है विराम। यदि आप उसके साथ नहीं हैं तो शत्रु हैं विराम। जबकि लोकतंत्र में चुने गए प्रतिनिधि उनके लिए भी उतने ही उत्तरदायी होते हैं जिन्होंने उन्हें नहीं चुना हो। पैरा चेंज। मानहानि का मुकदमा करना कोई नया प्रावधान नहीं है विराम। गुलामी के दौर में अंग्रेज सरकार और अधिकारियों ने जनता की अभिव्यक्ति को दबाए रखने के रास्ते के तौर पर ऐसा कानून बनाया था। आज़ादी के बाद जब तब इस कानून को हटाने की मांग भी उठती रही है विराम। लेकिन बिहार सरकार का यह खास आदेश सोशल मीडिया पोस्ट के लिए आया है क्योंकि सरकारों को सबसे ज़्यादा खतरा अब इसी से महसूस हो रहा है विराम। बिहार में यह आदेश भले ही अब आया हो, पर कई राज्य सरकारों ने सोशल मीडिया पोस्ट करने वालों को जेल की हवा खिलाना पहले ही शुरू कर दिया है विराम। दो दिन पहले अमेरिका के नए राष्ट्रपति बनने के बाद जो बाइडन का भाषण गौरतलब है कि मेरी बात ध्यान से सुनो और अगर असहमत रहो तो समझो लोकतंत्र है। स्टॉप।